नमस्कार दोस्तों, तो आज हमारा जो टॉपिक है तो किससे रिलेटेड है, देखो सब लोग, आप लोग हमारे साथ जितने लोग पढ़ रहे हैं सबको पता है कि Genetics की हमने तीन क्लासेस ख़त्म कर ली हैं और ब्रीडिंग भी हमारी अब कंप्लीट हो चुकी है। Pathology और निमेटोलॉजी की सारी क्लासेस हमारी कंप्लीट हो चुकी है, मतलब ये वाला पोर्शन हमारा अब हो चुका है ख़त्म। ठीक, अब हमारा जो है क्लास स्टार्ट होने वाला है किसका, Entomology का। Entomology को हम फाइव क्लासेस में आप लोग को कवर करवाएंगे, जिसमें आज जो है हम क्या करेंगे, क्लासिफिकेशन का क्लास आज हमारा कंप्लीट हो जाएगा। जो क्लासिफिकेशन Entomology का है वो आज हम कंप्लीट करवा देंगे। इसके बाद हमारा क्या होगा, एक्सटर्नल मार्फोलॉजी का एक क्लास होगा, फिर इंटरनल मार्फोलॉजी का एक क्लास होगा। ठीक है, एक्सटर्नल मार्फोलॉजी और इंटरनल मार्फोलॉजी का एक एक क्लास होगा। ठीक है, उसके बाद क्या करेंगे, आपका जो है हिस्ट्री जो है कवर करवा देंगे, और एक हो सकेगा तो इंटमो इंसेक्टिसाइड्स जो है आईपीएम वगैरह एक एक क्लास में हम उसको कवर करवा देंगे। ठीक, Physiology की उसके बाद हमें क्लासेस लेनी है। ठीक है, उसके बाद फाइनल हमारा ये जो बचा हुआ सिलेबस है हमारा जो है कोशिश करेंगे कि हम जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाए एग्जाम, क्योंकि हमारा आ गया है कब, एक अगस्त को। सभी लोग तैयारी में जुट जाएं। और सिर्फ वीडियो ये DHO के लिए ही नहीं है, जहां भी जनरल agriculture आपकी पूछी जाती है उन सारे एग्जाम्स में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली हैं क्लासेस, क्योंकि जो क्वेश्चंस बनते हैं, जैसे आप लोग एग्जाम दे रहे होंगे यूपी कैटेट का, ठीक, या फिर आप एग्ज़ाम देने वाले होंगे किसका, पीजी में बीएचयू का, ठीक है, एमएससी एंट्रेंस के लिए बीएचयू का एग्जाम देने वाले हों, या फिर आप आईसीआर का एग्जाम देने वाले हों। ठीक, इन सारी क्लासेस में जो है जनरल agriculture वाला जो पोर्शन होता है वो आपका जो है इसमें बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि जहाँ से क्वेश्चन ये बनाए जा रहे हैं, यहाँ पे जहाँ से हम उठा रहे हैं ये सब सब उसी सब टॉपिक से जनरल agriculture हर जगह जहाँ पूछी जाएगी वहाँ यही सब क्वेश्चन यही सब सब्जेक्ट से आने हैं। ठीक, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है सब हर चीज़ के लिए होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्या, Entomology की क्लास। चलिए बात करते हैं, आज हमें पढ़ना है क्लासिफिकेशन ऑफ Entomology. तो सबसे पहले ये जान लेना जरूरी है कि हम क्लासिफिकेशन ऑफ Entomology पढ़ें क्यों, क्या है कि ये बहुत ज़्यादा जो है टफ टॉपिक होता है, बहुत टफ टॉपिक होता है, तो फिर हम क्यों इसको पढ़ें, क्या ज़रूरत है हमको कि हम इतना टफ टॉपिक को इतना मेहनत करें हम, क्योंकि भैया चीज़ें रटनी पड़ती हैं, इसमें रटना पड़ता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है चीज़ों को याद करने के लिए। क्लासिफिकेशन छोटी चीज़ नहीं है। तो क्लासिफिकेशन एंड टैक्सोनॉमी को जब हमें पढ़ना है तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले देखो क्लासिफिकेशन पढ़ने से होता क्या है। सबसे पहले तुम क्या करोगे, जैसे तुमको इंसेक्ट का नाम तुम्हारे कोई माइंड में आएगा, ठीक, जैसे इंसेक्ट का नाम आपको माइंड में आ गया क्या, जैसे आ गया गंधी बग, ठीक, क्या आ गया, गंधी बग। अब जैसे ही आपको पता चला इसके पीछे बग लगा है, आपको पता चल जाएगा ये किस ऑर्डर का है, जैसे हेमीपटेरा का ये होगा। ठीक, जिनके पीछे बग लग गया है, जिनके पीछे क्या लग गया है, बीटल लग गया है, विविल लग गया है, वो हमारे किसके हो जाएंगे, कोलियोपटेरा के हो जाएंगे। तो क्या होगा, आपके सामने इंसेक्ट का नाम आएगा, जैसे आपके सामने आया कि हाँ फ्लोर बीटल है भैया, घुन है हमारा, घुन को हम क्या कहते हैं, फ्लोर बीटल कहते हैं, बीटल आया इसका मतलब हमारा कहाँ से हो गया, कोलियोपटेरा से हो गया। हमको क्या करना है, इसी से हमारा सारा पता चल जाएगा, सारे नाम से ही हम जान जाएंगे किस ऑर्डर का है, समझे।
अच्छा, ऑर्डर से जब हम एक्सटर्नल मार्फोलॉजी आपको पढ़ाएंगे तो इस ऑर्डर से आप जान जाए, और यहीं पे आप जान जाएंगे मेटामॉर्फोसिस का प्रकार कौन सा उसमें होगा, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होगा या इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होगा, या मेटामॉर्फोसिस होगा ही नहीं उसमें, ठीक, या तो कंप्लीट होगा या तो इनकम्प्लीट होगा या तो होगा ही नहीं। तो सब जान जाएंगे आप कहाँ से, इसी क्लासिफिकेशन से। दूसरी बात, जब ऑर्डर आप जान जाएंगे किसी इंसेक्ट का, जैसे इंसेक्ट का नाम सुने उसका ऑर्डर आपको पता चल गया, जब उसका ऑर्डर आपको पता चल गया तो उस ऑर्डर से आप जाएंगे, जान जाएंगे उसकी डैमेजिंग स्टेज क्या होती है, कैसे। देखो, देखो जितने भी जिसमें जो है कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस वाले हैं और कुछ होंगे इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस वाले, तो जितने भी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस वाले इंसेक्ट होते हैं, कंप्लीट मतलब क्या, उसमें एग होगा, लार्वा होगा, प्यूपा होगा, एडल्ट होगा, चारों स्टेज पाई जाएंगी। तो जहाँ चारों स्टेज पाई जा रही होंगी उसमें जो हमारा लार्वी है वो अकेले जो है डैमेज करती है, ठीक, लार्वी हमारी अकेले डैमेज करती है, मोस्टली बता रहे हैं। और जितने हमारे इनकम्प्लीट यानी किस किसमें किसमें, यानी एग होगा, एग के बाद आएगा निम्फ, निम्फ के बाद सीधे एडल्ट, तो इसमें क्या होता है निम्फ और एडल्ट बोथ करते हैं, ठीक। डैमेज हमारा कौन करता है, निम्फ प्लस एडल्ट बोथ करते हैं, ठीक। इकलौता हमारा क्या है, कोलियोपटेरा एक आर्डर है जो सबसे ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि इसकी जो लार्वी होती है वो भी बहुत अटैकिंग होती है और जो एडल्ट होता है वो भी बहुत अटैकिंग होता है, ठीक। इसमें लार्वी है फिर भी लार्वी प्लस एडल्ट दोनों अटैकिंग होते हैं। तो इससे आपको क्या पता चल गया भैया कौन सी स्टेज डैमेजिंग है, आप सिर्फ ऑर्डर से जान गए कौन सी स्टेज डैमेजिंग है। और क्या जानेंगे, और भैया आप जान जाएंगे फीडिंग हैबिट। जब हम आपको फीडिंग हैबिट पढ़ाएंगे, चार पांच तरीके की फीडिंग हैबिट होती है, जब एक्सटर्नल मार्फोलॉजी पढ़ाएंगे तो फीडिंग हैबिट भी साथ में कवर करवाएंगे। उससे आप क्या जान जाएंगे कौन कौन सी फीडिंग हैबिट कौन कौन से ऑर्डर में पाई जाती है। अब भैया आपके सामने नाम आया किसी इंसेक्ट का, आपको पता है वो किस ऑर्डर की है, तो आप फट से जान गए उसकी फीडिंग हैबिट क्या है। और किसी की फीडिंग हैबिट जब आप जान गए तो आप ये जान जाएंगे उसको कौन सा इंसेक्टिसाइड दें। जैसे देखो जिसकी फीडिंग हैबिट मान लो सकिंग टाइप की हो, क्यों भैया सक करके खाता, तो उसको हम ऐसा इंसेक्टिसाइड देंगे जो भैया क्या होगा, सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड होगा, जो प्लांट के अंदर सिस्टम में घुस जाता होगा, ताकि वो सैक को जैसे ही सक करे वैसे निपट जाए, ठीक। दूसरा अगर ऐसे बात करें हम जो चबा चबा के खाता होगा, बीटिंग टाइप वाला होगा, बीटिंग एंड चेविंग टाइप का होगा किसी का माउथ पार्ट, उसको क्या करेंगे हम ऐसी दवाई देंगे जो क्या होगा कि हम भैया जो कॉन्टैक्ट पॉइजन देंगे, ठीक। ऐसे सिस्टमिक पॉइजन, कॉन्टैक्ट पॉइजन, इसी आधार पर तो हम लोग बांटते हैं किस किन किस किसको देना है फीडिंग हैबिट के अकॉर्डिंग। तो ऐसे आपको पता चल जाएगा फीडिंग हैबिट से क्या जान जाएंगे आप कौन सा इंसेक्टिसाइड देना है। तो भैया आधे से ज़्यादा Entomology हमारी कहाँ से कवर हो जाती है, क्लासिफिकेशन अगर आप अच्छे से तैयार कर लिए। लेकिन क्लासिफिकेशन तैयार करना भी आसान काम तो होता नहीं है। कुछ फार्मूले, कुछ फार्मूले हमारे हैं और जो कुछ हमारे प्रयास हैं उनसे आप जो है थोड़ा प्रयास कीजिए, आप लोग भी, आप लोग को भी तैयार हो जाएगी पूरी, ठीक। थोड़ा सा मेहनत आपको करनी पड़ेगी इसको, क्योंकि एक बार में तैयार होने वाला टॉपिक है नहीं, कम से कम दो तीन बार आपको जो है इसको रिवीजन करना ही पड़ेगा। तो जब तक हम जो है Entomology पढ़ाएंगे, पांच क्लासेस हमने बताया Entomology की होनी है, इन पांच क्लासेस में पाँच दिन तक आप बाकी चीज़ें हमारे साथ पढ़ते हैं, लेकिन रेगुलर इसको बस रिवीजन करते रहिए। एक बार हमसे पढ़िए, अगले दिन फिर रिवीजन करिए, अगले दिन फिर रिवीजन करिए। चाहे आप नोट्स से हमारे मतलब वीडियो को ही रिपीट कर लीजिए, या फिर उसके बाद आप क्या करिए जो है हमारा क्या करिए भैया, ये हम पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा देंगे, इस पीडीएफ को रिपीट कर लीजिए, ठीक।
इतना आपको करना होगा। अब स्टार्ट करते हैं हम सीधे क्लास। Entomology भैया होती क्या है? पहली बात तो किस इसके पीछे क्या लिखा है, लॉजी। तो जो लोग हमारे साथ शुरू से जुड़े हुए हैं उनको बड़ा अच्छे से पता होगा, लॉजी लगा है तो मतलब ये किस भाषा का शब्द होगा, ग्रीक भाषा का शब्द होगा। अगर कल्चर लगा होता तो लैटिन भाषा का शब्द होता। तो यहाँ लिखा क्या है, entomology is a branch of zoology which deals with the study of insect. Insect के अध्ययन को भैया जो संबंधित है उसी को Entomology हम कहते हैं। इंटमोन का मतलब होता है इंसेक्ट और लॉगस का मतलब होता है स्टडी। तो इंसेक्ट के स्टडी को क्या कहते हैं, Entomology कहते हैं, समझे। किंगडम एनिमेलिया में इसको रखा गया है। जूलॉजी का कौन सा किंगडम, एनिमेलिया में इसको रखा गया है। जो व्हिटकर थे हमारे, जो व्हिटकर थे, इन्होंने क्या किया था, पूरे जितने भी जंतु पाए जाते हैं, मतलब पूरे जितने भी मतलब जंतु पौधे और सब पाए जाते हैं, यानी पूरे जो जीवित प्राणी हैं, इनको किसने कितने किंगडम में डिवाइड किया था, पांच किंगडम में डिवाइड किया था। किसने, व्हिटकर ने। ध्यान रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है, बायो का क्वेश्चन है, हालांकि हम लोग agriculture में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन बायो वाले पोर्शन में पूछा जा सकता है, ठीक। हम लोग को इसमें साइंस भी कवर करनी है ना, तो साइंस भी कवर करनी है, तो इसको ध्यान रखिएगा। व्हिटकर ने क्या दिया था, व्हिटकर ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में हमारा एक एनिमेलिया होता है, एक प्लांटी होता है, एक फंजाई होता है, मोनेरा होता है, प्रोटिस्टा होता है, इसे पांच किंगडम हमारे हैं, ठीक। चलिए उनको जाने दीजिए, आगे बात करते हैं। अब किंगडम एनिमेलिया में पाए जाते हैं फाइलम। देखो सबसे ऊपर क्या होता है, किंगडम, किंगडम के नीचे आता है फाइलम, फाइलम के नीचे सब फाइलम, सब फाइलम के नीचे क्लासेस, क्लासेस के नीचे ऑर्डर, ऑर्डर के नीचे फैमिली। देखो भैया ऐसे बटता है, सीरीज आप देख लीजिए। सबसे बड़ा क्या होता है, किंगडम सबसे बड़ा होता है। किंगडम के बाद सेकंड पे क्या बड़ा होता है, किंगडम के बाद फाइलम आता है। फिर फाइलम अगर दो भागों में डिवाइड होगा तो सब फाइलम हो जाएगा, ठीक। फाइलम के बाद क्या आता है, क्लासेस आती हैं, क्लासेस की सब क्लासेस भी हो सकती हैं, ठीक। उसके बाद क्या आता है, ऑर्डर आता है, ऑर्डर के सब ऑर्डर भी हो सकते हैं। ऐसे ऑर्डर के बाद क्या आता है, फैमिली आता है, फैमिली के सब फैमिली भी हो सकती हैं। ऐसे क्या आता है, फैमिली के बाद क्या आता है तुम्हारा, जीनस आता है, जीनस के बाद स्पीसीज आता है। इन लास्ट वाले दो को ही मिला के हम क्या कहते हैं भैया, साइंटिफिक नेम बना देते हैं, उसका नाम हो गया वही जो जीनस स्पीसीज है, ठीक। जैसे हमारा क्या नाम है, मतलब होमो और सेपियंस, होमो और सेपियंस। होमो क्या हमारी इसकी है, जीनस है, जाति है, और सेपियंस हमारी मतलब होमो क्या है, जीनस है, मतलब क्या है, गण है, और हमारा सेपियंस क्या है, जाति है, ठीक। तो इतना ध्यान रखना है आपको, ठीक। जीनस और स्पीसीज मिला के क्या बनता है, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर में द्विनाम पद्धति में हमारा नाम बनता है, नहीं साइंटिफिक नेम बनता है। अब भैया आपको देखना है कि जो फाइलम आर्थ्रोपोडा है उसको हम कितने भागों में डिवाइड किए हैं, तीन सब फाइलम में पहले डिवाइड किए हैं, ठीक। फाइलम आर्थ्रोपोडा किसमें डिवाइड होता है, तीन सब फाइलम में। आर्थ्रोपोडा का मतलब क्या होता है, आर्थो और पोडा दो शब्दों से मिला है। आर्थो का मतलब क्या होता है, ज्वाइंटेड, क्या मतलब होता है, ज्वाइंटेड, और पोडा का मतलब होता है पैर, लेग्स। तो मतलब जिनके लेग्स क्या होते हैं, ज्वाइंटेड पाए जाते हैं, उन्हीं को हम पूरा बोलते हैं आर्थ्रोपोडा। ऐसे सारे प्राणी जिनके भैया क्या हुआ, पैर सब आपस में ज्वाइंटेड थे, ज्वाइंटेड थे आगे से लेग्स, तो उनको हम कह दिए आर्थ्रोपोडा। सबको एक ही श्रेणी में रख दिए, जिसको हम नाम रख दिए क्या, आर्थ्रोपोडा नाम रख दिए। ठीक, उसके आगे अगर हम बात करें आर्थ्रोपोडा तो हम नाम रख दिए। उसके बाद बात करें हम सब फाइलम ट्राइलोबिटा, इसको हम क्या किए, तीन सब फाइलम में बांट लिए। किसमें, ट्राइलोबिटा, चेलीसेराटा और सब फाइलम मैंडिबुलाटा। किसमें किसमें, ट्राइलोबिटा, टी सी एम आप याद कर सकते हैं, ट्राइलोबिटा, चेलीसेराटा, मैंडिबुलाटा। इसमें ट्राइलोबिटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, देखो ट्राइलोबिटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, चेलीसेराटा और मैंडिबुलाटा हमारे दो इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि जो इसका चेलीसेराटा के एक क्लास है एरेक्निडा, ये भैया इंसेक्टिसाइड, इसमें माइट पाए जाते हैं, जो माइट तो आप लोग बहुत अच्छे जानते हैं, माहू चेम्पा नाम सुने ना हिंदी में, तो एरेक्निडा वाले जो होते हैं हमारे क्या करते हैं, बहुत भयंकर वाला अटैक करते हैं agriculture में, तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसमें जो सब फाइलम मैंडिबुलाटा है, इसमें हमारे लिए ये वाला एक इंसेक्टा है तो सबसे इंपॉर्टेंट है, ये इंसेक्ट इसमें पाए जाते हैं, और बाकी भी इसमें सारे इंपॉर्टेंट हैं। ठीक, तो मेन चीज़ हमारा इस पर हमको फोकस करना है, लेकिन अभी तो हमको जानना क्लासिफिकेशन तो सब जानेंगे हम। तो सब फाइलम जो हमारा आर्थ्रोपोडा, इसको तीन सब फाइलम में, सब फाइलम ट्राइलोबिटा, चेलीसेराटा और मैंडिबुलाटा में बांटा गया। अब भैया चेलीसेराटा को फिर हम क्या किए, तीन क्लासेस में बांट दिए, इसको बांट दिए तीन क्लास में, इसको बांट दिए छह क्लास में मैंडिबुलाटा को, मैंडिबुलाटा या एंटीनाटा इसी को कहते हैं। ठीक, क्या किए, इनको बांट दिए तीन क्लासेस में, और तीन क्लासेस कौन कौन सी हैं, एक तो है मेरोस्टोमा क्लास, दूसरी है क्लास एरेक्निडा, और तीसरी है क्लास पेंटापोडा, इसे बोलते हैं प्योरीपोडा भी बोलते हैं, ठीक, पेंटापोडा बोलते हैं, पेंटापोडा, एरेक्निडा और क्या मेरोस्टोमा, तीन क्लासेस हो गई। वहीं जब सब फाइलम मैंडो मैंडिबुलाटा की बात करेंगे तो इसमें भी छह क्लासेस हैं, इसमें कितनी है, छह क्लासेस हैं। ध्यान रखिएगा मैंडिबुलाटा में कितनी क्लासेस, छह, और चेलीसेराटा में कितनी, तीन, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो छह क्लासेस जो ये है भैया, छह क्लासेस में पहली क्या, क्रस्टेसिया, दूसरी डिप्लोपोडा, तीसरी चिल्लोपोडा, चौथी सिम्फाइला, पांचवी पौरापोडा और छठी हमारी क्या है, क्लास इंसेक्टा, जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारी क्लास इंसेक्टा है ही है, क्योंकि Entomology में पूरा इंसेक्ट्स का ही अध्ययन करना हमको है, लेकिन हमको अभी क्लासिफिकेशन पूरा अच्छे से पढ़ना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम फिर। अब पहला हम बताए थे कौन सा भैया सब फाइलम, तीन सब फाइलम बताए थे किसके अंदर, आर्थ्रोपोडा के अंदर। तो पहला सब फाइलम हम बात करते हैं ट्राइलोबिटा। अब ट्राइलोबिटा के बारे में जरा से जान लो भैया। पहली बात तो कैसे होते हैं, मैराइन होते हैं, यानी कहाँ रहते हैं, समुंदर में रहते हैं। चार जोड़ी पांव इनके पाए जाते हैं, फोर पेयर ऑफ लेग्स पाए जाते हैं, किसके, ट्राइलोबिटा के। और भैया एक जोड़ी एंटनी भी इनके पाई जाती है, ठीक। और ट्राई अर्थरस इनका एग्जाम्पल है, क्या एग्जाम्पल है, ट्राई अर्थरस। अब ट्राइलोबिटा में एग्जाम्पल क्या है, ट्राई अर्थरस, मेन इंपॉर्टेंट ये चीज हो गई। चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं, एक जोड़ी एंटनी पाई जाती है, एंटनी उंटनी ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, एक चीज याद रखो ट्राइलोबिटा मैराइन है, चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं और एक जोड़ी एंटनी, और ट्राई अर्थस जो है क्या है इसका एग्जाम्पल, एग्जाम्पल सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। अगर आप भैया देखें यहाँ का समुद्र में एकदम तली पर रह रहे हैं। ये दो इंटनी दिख रहे हैं, यानी एक जोड़ी एंटनी हो गई, ठीक है। इसे दो ही कंपाउंड आइज दिख रही हैं आपको, ठीक। ऐसे इसका नाम क्या है, ट्राई अर्थरस नाम है इसका। इस भाई साहब कहाँ रह रहे हैं, समुंदर के अंदर रह रहे हैं। बात समझ में आई? आगे बढ़ जाए, कहो तो भैया आपको सब फाइलम समझ में आ गया हो तो भैया कमेंट सेक्शन में थम्स अप करते रहें, सम बताते रहें कि समझ में आया था, कि हमें भी पता चले कुछ समझ में आ रहा कि नहीं, ठीक। सब फाइलम चेलीसेराटा, दूसरा हमारा क्या है, सब फाइलम चेलीसेराटा है। अब चेलीसेराटा से हमको क्या पता चलता है, इसका नाम क्या है, इसमें पाई जाएगी चेलीसेरी। क्या पाई जाएगी, चेली सेरी पाई जाएगी। अब चेलीसेरी पाई जाएगी मतलब भैया क्या, चेलीसेरी क्या होती है, तो भैया इंसेक्ट्स में एक चीज़ पाई जाती है जिसे हम लोग कहते हैं मैंडिबल्स। क्या कहते हैं, मैंडिबल्स, जो काम करते हैं किसका, हमारे दांतों के जैसे काम करते हैं। ऐसे इनके में जो मैंडिबल्स होते हैं, इनकी जगह पे जो है एक मैंडिबल्स नहीं पाई जाती, उनकी जगह पाई जाती है क्या, चेलीसेरी पाई जाती है, ठीक। चेलीसेरी पाई जाएगी, इसलिए इनको चेलीसेराटा में रख दिए। भैया ये क्या होते हैं, मोस्टली टेरेस्ट्रियल होते हैं, नहीं जमीन पर रहते हैं, वो तो इक्वेटिक थे यानी मैराइन थे, समुद्र में रहते थे, ये कैसे हैं, टेरेस्ट्रियल है। Body is divided into cephalothorax and abdomen. देखो इनमें क्या होता है, बॉडी हमारी सबकी डिवाइड होती है हेड, थॉरेक्स और एब्डोमेन में इंसेक्ट की। इनमें जो हेड और थॉरेक्स होते हैं दोनों क्या करते हैं, आपस में हो जाते हैं मर्ज, आपस में जाते हैं मिल, और जो हो पाते नहीं अलग, जो अलग ही नहीं हो पाते हैं। और जब ऐसा हो जाता है कि हेड और थॉरेक्स आपस में मिल जाएं तो इसी को हम लोग कहने लगते हैं क्या, सिफेलोथॉरेक्स कहने लगते हैं। ऐसी कंडीशन को क्या कहते हैं, सिफेलोथॉरेक्स कहते हैं। इसमें मतलब क्या है, हेड और थॉरेक्स दोनों ही हैं और एब्डोमेन भैया तो इसके अलावा तीसरा हमारा हो गया, तो हेड थॉरेक्स और एब्डोमेन तीनों खंडों में बटा होता है, लेकिन इसमें क्या हो जाता है, हेड थॉरेक्स फ्यूज होते हैं, एक दूसरे में जुड़े होते हैं, जैसे हम लोग कहते हैं सिफेलोथॉरेक्स। तो इनकी शरीर के दो भागों में डिवाइड होगा, कौन किसमें किसमें, सिफेलोथॉरेक्स और एब्डोमेन में डिवाइड होता है शरीर, ठीक। देखो भैया इतना जो पार्ट है ये क्या है हमारा, इसका आप लोग देख रहे होंगे हमारा क्या है, ये हमारा है एब्डोमेन, और ऊपर वाला पार्ट हमारा क्या है भैया, सिफेलोथॉरेक्स है। बाकी चीज़ समझ में आई। चलो चेलीसेरी मैंडिबल्स की जगह पाई जाती है, आपको बता चुके हैं मैंडिबल्स क्या होते हैं, इंसेक्ट में जो दांत पाए जाते हैं, ठीक, जिनसे दांत वाला काम लेता है वो। फोर पेयर ऑफ लेग्स, चार जोड़ी पैर इसके भी पाए जाएंगे, चेलीसेराटा में भी चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं। एंटनी एब्सेंट होती है इनमें, ठीक, एंटनी क्या होती है, एब्सेंट होती है, एंटनी नहीं पाई जाती है। इसके अलावा क्या होता है, sub phylum Chelicerata dividing three classes. अब जो चेलीसेराटा इसको हम तीन क्लासेस में डिवाइड कर देते हैं। देखो भैया चेलीसेराटा में पहली क्लास है, चेलीसेराटा में पहली क्लास है मेरोस्टोमा, दूसरी हमारी क्या है अरेक्निडा, और तीसरी हमारी क्या है प्यूरापोडा, ठीक, प्यूरोपोडा। तो भैया तीन क्लासेस में हम क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं अरेक्निडा और पेंटापोडा, सॉरी प्यूरोपोडा नहीं वो उसकी है, इसमें क्या है पेंटापोडा। तो मतलब मेरोस्टोमा, अरेक्निडा और पेंटापोडा, ठीक, पेंटा पांच वाला पेंटा, ठीक। मैप याद कर लो फिर भैया, मैप किस में है पूरा, चेलीसेराटा का मैप होता है।
मैप मतलब मेरोस्टोमा, अरेक्निडा और पेंटापोडा, आसानी से याद हो जाएगा आपको मैप से। चलो भैया, तो मे, मेरोस्टोमा में अगर आप बात करें मेरोस्टोमा, तो मेरोस्टोमा क्या है, मैराइन है। देखो मोस्टली टेरेस्ट्रियल लिखा, सारे टेरेस्ट्रियल नहीं होते क्योंकि मेरोस्टोमा वाला क्या है, मैराइन होता है। और भैया रिस्पिरेशन नहीं करते किसके द्वारा, जब पानी के अंदर रहते हैं तो इनके इनमें पाई जाती है मछलियों जैसे क्या, गिल्स, गिल्स पाई जाती है, उन्हीं से श्वसन करते हैं। इनमें पाई जाती है कंपाउंड आइज, कंपाउंड आइज भैया इंसेक्ट्स में भी पाई जाती हैं। लास्ट सेगमेंट जो होता है मेरोस्टोमा का, वो क्या होता है, पूंछ नुमा होता है, आपको सामने दिख रही है। लास्ट सेगमेंट हमारा क्या है, टेल्सन में बन, बटा हुआ, टेल्सन जैसा बना हुआ है, मॉडिफिके-, मॉडिफिकेशन हो जाता है, मॉडिफाइड हो जाता है। किसमें, टेल्सन में, पूंछ में बदल जाता है भैया, लंबा हो जाता है एकदम पूंछ जैसा ऐसा बन जाता है आखिरी सेगमेंट। और एग्जाम्पल इसका क्या है, किंग क्रैब, जो आपको आपकी स्क्रीन पर सामने दिख रहा है। आप देख रहे हैं भैया किंग क्रैब आखिरी वाला क्या है ये हमारी, देखो भैया इसमें क्या हो रहा है, ये हमारा इसे किंग क्रैब की आखिरी वाली क्या हो रही है, पूंछ बन जा रही है। ठीक, देखो गिल्स पाई जा रही है, लिखा है बुक गिल्स, गिल्स पाई जा रही है श्वसन के लिए। ठीक, इसके अलावा चेलीसेरी पाई जा रही है किसकी जगह, मैंडिबल्स की जगह, इसका मतलब किसका पार्ट है, चेलीसेराटा का पार्ट है। ठीक, आपको इतना समझ में आना चाहिए। ठीक, आगे बात करते हैं। अब चेलीसेराटा में दूसरा एरेक्निडा आपको बताए थे मैप, मेरोस्टोमा, एरेक्निडा और पेंटापोडा। तो अब आते हैं एरेक्निडा पे। एरेक्निडा हमारा भैया टेरेस्ट्रियल होता है, चार जोड़ी पैर इसके भी पाए जाते हैं, लेकिन इसमें एंटनी जो होती है एब्सेंट होती है। एंटनी एब्सेंट होती है, रिस्पिरेशन बाई बुकलंग्स और ट्रैकिया, इसमें श्वसन किसके द्वारा होता है, बुकलंग्स या ट्रैकिया के द्वारा होता है। वो तो भैया गिल्स द्वारा श्वसन कर लेता है क्योंकि पानी के अंदर रहता है, लेकिन इनको सांस लेने के लिए क्या चाहिए, ट्रैकिया चाहिए, छिद्र चाहिए, तो भैया ट्रैकिया द्वारा श्वसन करते हैं। ऐसे एक्सक्रीटरी ऑर्गन इसमें जो पाया जाता है मैलपीजियन ट्यूबुल्स पाया जाता है, जो इंसेक्ट में भी सारे पाया जाता है। मेटामॉर्फोसिस इसमें पाई नहीं जाती, जो इंसेक्ट में हमेशा पाई जाती है ज़्यादातर, इसमें मेटामॉर्फोसिस नहीं पाई जाती, एब्सेंट होती है। एग्जाम्पल इसके क्या है, स्पाइडर और माइट्स इसके एग्जाम्पल हैं। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट इसके एग्जाम्पल होते हैं क्योंकि माइट जो हमारा है भैया खेती में बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है माइट हमारा। ठीक, अब तुमको जानना क्या क्या है एरेक्निडा में, पहली बात तो सबसे जरूरी बात है ये क्या है, उसमें जो चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं। माइट के कितने जोड़ी पैर होते हैं, चार जोड़ी पैर होते हैं। इसके अलावा स्पाइडर यानी मकड़ी के कितने जोड़ी पैर होते हैं, चार जोड़ी पैर होते हैं। समझे, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। चलो आगे बात करते हैं, एंटनी नहीं पाई जाती है भैया, एंटनी पाई, अब देखें कभी बिच्छू के या स्पाइडर के या माइट के कहीं एंटनी पाई जाती है, नहीं पाई जाती एंटनी। ठीक, उस देखो क्या है, पेडीपल्प चेलीसेरी कहीं एंटनी नहीं लिखी, एंटनी नहीं पाई जाती है। ये हमारे क्या है, पेडीपल्प उसकी जगह पाए जाते हैं। ऐसे हमारे क्या मेटामार्फोसिस, यानी उसमें क्या होता है उत्परिवर्तन, जो मेटामार्फोसिस है हमारा वो होता ही नहीं है मेटामार्फोसिस। ठीक, मेटामार्फोसिस में क्या होता है कि भैया मेटामार्फोसिस में कुछ ना कुछ जैसे एग से हमारा लार्वी बनती है, लार्वी से प्यूपा बनता है, प्यूपा से एडल्ट बनता है, सब कैसे बनता है, मेटामार्फोसिस के द्वारा बनता है। ठीक, मोल्टिंग होती है मेटामार्फोसिस में और उसके क्या होता है प्रमोशन होता चला जाता है, लेकिन ऐसा इसमें कुछ होता ही नहीं, मेटामार्फोसिस पाई नहीं जाती है। इतनी बात समझ में आई, तो आगे बढ़े हम लोग फिर। ठीक, एग्जाम्पल इसके एरेक्निडा के जरूर याद रखिएगा, स्पाइडर और माइट एरेक्निडा के एग्जाम्पल्स हैं। अब इनको मारने के लिए जो दवा यूज करते हैं उसको हम लोग कह देते हैं एकेराइन, एरेक्निडा है तो एकेराइन दवा कह को कह देते हैं। ठीक, आगे बात करते हैं भैया तीसरा और लास्ट हमारा जो मतलब जो हमारा लास्ट सब फाइलम चेलीसेराटा का लास्ट क्लास है वो कौन सा है? पेंटापोडा। पेंटापोडा भैया ये भी समुद्र में रहता है। चार आंखें भैया इसके पाई जाती हैं, सोचो चार आंखें पाई जाती हैं इसके। इसके अलावा चार से पाँच से छः से बारह जोड़ी तक जो है इसके टांगे हो सकती हैं, ठीक। चार जोड़ी भी हो सकती है, कुछ में पाँच जोड़ी, कुछ में छः जोड़ी, कुछ में बारह जोड़ी। इसका एग्जाम्पल क्या है? निम्फॉन इसका एग्जाम्पल है। दिख रहा भैया ये आपको क्या दिख रहा है? ऐसे भैया ये ऐसा नहीं कि टांगे इधर कटी होती हैं, सेम टू सेम पोर्शन इधर भी होता है, लेकिन समझने के लिए जो है उसको एक टाइप एक तरफ का ही जो है समझाया गया आपको। देखो चेलीसेराटा पाया जाएगा, टांगे इसे बढ़िया चार पाई जाएंगी, चार जोड़ी, आँख मतलब चार जोड़ी, पांच जोड़ी, छः जोड़ी, बारह जोड़ी, कितनी भी पाई जाए पाई जा सकती हैं बहुत सारी। इसके अलावा क्या होगा, चार आंखें पाई जाती है, सबसे इंपॉर्टेंट चार आंखें किसमें पाई जाती हैं भैया? निम्फॉन में पाई जाती है, यानी पेंटापोडा के जो इंसेक्ट है हमारा पेंटापोडा, उसमें कितनी आंखें पाई जाती हैं? चार आंखें पाई जाती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है भैया, आराम से ध्यान से याद रखना भैया, चार पेंटापोडा में, ठीक है, चार आंखें किसमें? पेंटापोडा में। चलो भैया अब आगे बात करते हैं हम भैया क्या सब फाइलम मैंडिबुलाटा हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इसी को हम बोलते हैं मैंडिबुलाटा के दूसरा नाम देते हैं क्या हम? एंटीनाटा, ठीक। मैंडिबुलाटा और एंटीनाटा किसका नाम है भैया? सब फाइलम का नाम है, जो हमारा तीसरा सब फाइलम है, ठीक। ट्राइलोबिटा, ट्राइलोबिटा के बाद चेलिसेराटा, चेलिसेराटा के बाद मैंडिबुलाटा। मैंडिबुलाटा में कितनी क्लासेस हम बताए थे आपको? छह क्लासेस होती हैं। छह क्लासेस में भैया हमारी कौन कौन सी है? क्रस्टेसिया देखो सबसे पहले है, ठीक, क्रस्टेसिया भैया सबसे पहले है। उसके बाद कौन सी है? डिप्लोपोडा है, डिप्लोपोडा के बाद चिल्लोपोडा है, चिल्लोपोडा के बाद सिम्फाइला और प्यूरोपोडा, और लास्ट में इंसेक्टा हमारा है। इतना आपको ध्यान रखना है। चलिए भैया बात करते हैं किसकी अब, मैंडिबुलाटा में पहला क्लास कौन सा है? क्रस्टेशिया। क्लास जो हमारा क्रस्टेसिया है बड़ा गजब का क्लास है। इसका एग्जाम्पल अगर आप जानेंगे क्रस्टेसिया का तो क्या होता है? झींगा। झींगा बोले तो प्रॉन, ठीक, प्रॉन पढ़े होंगे आप लोग, कौन क्या पढ़े होंगे? सब लोग पढ़े होंगे। गुलाबी क्रांति संबंधित है, पढ़े हैं। पिंक रिवोल्यूशन किसके कारण हुई थी? प्रॉन के कारण, झींगा के कारण पिंक रिवोल्यूशन कही जाती है। झींगा उत्पादन के कारण कौन सी हुई थी रिवोल्यूशन? हमारे लिए झींगा खाते हैं ना लोग, तो झींगा उत्पादन के लिए कौन सी रिवोल्यूशन हुई थी भैया? पिंक रिवोल्यूशन हुई थी। पिंक रिवोल्यूशन झींगा उत्पादन के लिए भी और प्याज के लिए भी पिंक रिवोल्यूशन मानी जाती है। तो प्रॉन और क्रैब जो है ये क्या है? क्रस्टेशिया के हैं, क्रस्टेशियन क्लास के हैं, ठीक। प्रॉन किसका है? क्रस्टेशिया क्लास का। ये भैया कैसा रहता है? एक्वेटिक, यानी भैया पानी में रहता है। भैया झींगा कहाँ पाया जाता है? पानी में पाया जाता है। दो जोड़ी एंटनी इसके पाई जाती है, एक जोड़ी नहीं, दो जोड़ी एंटनी पाई जाती है, यानी चार एंटनी टोटल, समझे। पांच जोड़ी पैर, यानी भैया टोटल दस पांव पाए जाते हैं। देख रहे हो भैया ये सब पांच दस जोड़ी पैर पाए जा रहे हैं, ठीक। उसके बाद रिस्पिरेशन बाई गिल्स, फाइव जोड़ी पैर, देखो एक दो तीन चार पाँच, ये लिखा ना पाँच, लास्ट में सब में एक एक जोड़ी पैर पाया जा रहा है, ठीक। रिस्पिरेशन बाई गिल्स, श्वसन किसके द्वारा होगा भैया? कहाँ रहता है? पानी में, और पानी में रहेगा तो गिल्स पाई जाएंगी, गिल्स के द्वारा श्वसन होगा। क्रैब और प्रॉन इसके एग्जाम्पल क्रस्टेशिया के सबसे इंपॉर्टेंट भैया आप देख ही रहे हैं। सिफेलोथोरेक्स होता ही भैया है, ये मैंडिबुलाटा का, फिर भी इसमें क्या होता है? सिफेलोथोरेक्स पाया जाता है क्रस्टेशिया में, मतलब हेड और एब्डोमेन इसमें भी जुड़े होते हैं, जबकि है किसका? मैंडिबुलाटा का है, जबकि चेलिसराटा में होता था सिफेलोथोरेक्स पाया जाता है। इसके अलावा एब्डोमेन ऐसे हमारा बटा होता है, हमारा क्या है ये हमारा है भैया प्रॉन झींगा, ठीक।
चलो आगे बात करते हैं भैया, झींगा देख लिया आप लोग, आगे बात करते हैं अब डिप्लोपोडा। डिप्लोपोडा हमारा डीएम साहब को याद कर लो, डिप्लोपोडा मतलब मिलीपेड्स, डीएम मतलब डिप्लोपोडा और मिलीपेड्स, याद रखना, एग्जाम्पल बहुत ज़रूरी चीज़ है, ठीक। जो मिलीपेड्स हमारा है वो कैसे रहता है भैया, सड़-, आप लोग खूब इसको देखे होंगे सड़क पे घूमते हुए, ठीक, पैसा बन जाता है इसे घूम घूम के आपस में, ठीक। क्या है हमारा, ये है मिलीपेड्स है। जो हमारा मिलीपेड होता है इसमें क्या होता है, पांच भैया खंड इसके सर के होते हैं, जिसकी खोपड़िया है इसमें कितने सेगमेंट पाए जाते हैं, पांच सेगमेंट पाए जाते हैं। एक जोड़ी एंटनी जो है पाई जाती है इसमें, एक जोड़ी एंटनी आपको दिख ही रही भैया, एक जोड़ी एंटनी पाई जाती है। बॉडी इज डिवाइडेड नौ से लेकर सौ तक इसके खंड हो सकते हैं, ठीक। दो जोड़ी जो है लेग हर सेगमेंट में पाए जाते हैं, हर खंड में कितने, दो जोड़ी पांव पाए जाएंगे और दो जोड़ी स्पाइरकल्स पाए जाएंगे, छिद्र पाए जाएंगे, ठीक, स्पाइरकल्स पाए जाएंगे। और भैया क्या होगा, मिलीपेड इसका एग्जाम्पल होगा, आपको सामने दिख रहा है भैया, इतना बड़ा सा इसका शरीर देख रहे हैं आप लोग, इसमें जो है बहुत ज़्यादा सेगमेंट्स में बटा होता है, ठीक। एक जोड़ी एंटनी आराम से पाई जाती है, हेड इसका पांच खंडों में बटा होता है, इतना आपको ध्यान रखना है। डिप्लोपोडा का एग्जाम्पल सबसे इंपॉर्टेंट मिलीपेड होता है। आगे बात करते हैं हम लोग अब चिल्लो, चिल्लोपोडा की। चिल्लोपोडा में हमारा देखो डिप्लोपोडा डीएम बताए थे, मतलब डिप्लोपोडा मिलीपेड्स, ऐसे अब हमारा क्या होगा, चिल्लोपोडा में सेंटीपेड्स, सेम सेम सीसी आ जाएगा भैया। सीसी मतलब चिल्लोपोडा में क्या है हमारा सेंटीपेड्स, और सेंटीपेड्स हमारा क्या होता है भैया, पंद्रह से लेकर एक सौ इक्यासी खंड में बॉडी बटी होती है। और भैया each having one pair of legs, सब में भैया एक एक जोड़ी पांव पाए जाते हैं, यानी ज-, जितने भैया खंडों में बटा होगा सर उतने जोड़ी पैर पाए जाएंगे। First pair of leg is modified into poisonous claws. सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चिल्लोपोडा का कहा है कि इनका जो पहला जोड़ी पैर होता है उसमें क्या होता है, जहर बन जाता है, जहरीला होता है एकदम, पॉइजनस क्ला, यानी मतलब क्लॉज मतलब क्या, हथेली, और पॉइजनस मतलब भैया जहर वाला, जहर वाले हाथ का काम करता है क्या, सेंटीपेड्स। आपको दिख रहा है, देखो ये लिखा है पॉइजनस जॉस, ये भैया क्या है, पहली जो हमारे हैं ये हमारे क्या दिख रहे हैं, पॉइजनस जॉस, और एंटनी भैया ये दो हो गई, ठीक। इसके बाद भैया एक बाकी सारे जो है हर सेगमेंट में एक एक पैर पाया जाएगा, ठीक। Last pair of legs will be hook of defence, last pair ऐसे क्या होते हैं, हुक जैसे बन जाते हैं, हुक लाइक हो जाते हैं भैया, लिखा है हुक लाइक हो जाते हैं लास्ट पेयर ऑफ सेगमेंट, किसमें ऐसा होता है, सेंटीपेड्स में ऐसा होता है, ठीक। इतना बात आपको समझ में आ जानी चाहिए अभी तक। आगे बात करते हैं आप किसकी, सिम्फाइला की। सिम्फाइला में कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको क्या याद रखना है, सिर्फ गार्डन सेंटीपेड्स पाया जाता है भैया। गार्डन तीन भागों में हेड, ट्रंक और सर्कस में इसका शरीर बटा रहता है, ठीक। हेड और ट्रंक में मतलब हेड आगे वाला हो गया और पूरा बारी बाकी पूरा क्या हो गया, ट्रंक यानी धड़, यानी सिर और धड़। जैसे हमारा सिर और धड़ में शरीर बटा होता है, ऐसे हेड और ट्रंक, ट्रंक मतलब क्या है यहाँ पर धड़, सूंड वाला ट्रंक नहीं है, धड़ है इसका मतलब, ठीक। ये हमारा हेड ट्रंक में बटा होता है सिम्फाइला का शरीर, गार्डन सेंटीपेड इसका एग्जाम्पल है, सामने आपको दिख रहा है, ठीक। एक एक जोड़ी सब में हर खंड में पैर पाए जाते हैं, ठीक। इसके बाद बात करते हैं प्यूरोपोडा। प्यूरोपोडा में क्या होता है, नौ से दस खंडों में इनका जो है शरीर बटा रहता है और सब में जो एक एक जोड़ी पैर पाए जाते हैं और आंखें इनके नहीं पाई जाती। सबसे इंपॉर्टेंट प्यूरोपोडा का टॉपिक क्या है, प्यूरोपस जो होता है उसमें आंखें नहीं पाई जाती हैं। क्या आप देखो बेचारे की आंखें हैं, कहीं अंधेरा है या कहीं आंखें नहीं, हम लोग बना ही दें दो ठो आंखें, ठीक, बेचारे की आंखें नहीं हैं, तो आंखें एब्सेंट होती किसमें, प्यूरोपोडा में, ठीक, प्यूरोपस में आंखें नहीं पाई जाती हैं। अब हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्लास हमारा क्या आ गया है, इंसेक्टा क्लास। जो हमारा इंसेक्टा है इसके बारे में जरा से जानो क्या है। पहले ट्रैकिएड आर्थ्रोपोड्स, यानी ट्रैकिया पाया जाता है श्वसन के लिए, और आर्थ्रोपोडा के भैया क्या है, क्लास है। मैं क्ला आर्थ्रोपोडा देखो, क्ला देखो सबसे ऊपर क्या बताया था, फाइलम आर्थ्रोपोडा, सब फाइलम मैंडिबुलाटा और क्लास इनकी क्या है, इंसेक्टा है, ठीक। तो भैया ये मैंडिबुलाटा के क्या हैं भैया, इंसेक्ट हैं जो क्लास इंसेक्टा में आते हैं। इनमें भैया क्या होता है, इंसेक्ट को हम कहते हैं हेक्सापोडा, मतलब उसमें पाए जाते हैं हेक्सा, हेक्सापोडा कहते हैं नहीं इस क्लास को। हेक्सापोडा क्यों, हेक्सा मतलब होता है छः और पोडा मतलब पैर, तो मतलब इसमें कितने पाए जाते हैं, छः पैर, यानी तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट इंसेक्ट का जो हमारा करेक्टर है वो यही है। इसके अलावा सारी चीज़ें चेंज होती है, लेकिन अगर उसमें छः पैर नहीं है तो उसको इंसेक्ट हम मानेंगे ही नहीं। Body segmented into twenty segment, देखो पूरा शरीर जो होता है इंसेक्ट का वो बीस खंडों में बटा होता है, ठीक। जो हमारा हेड होता है, देखो हेड में बटा होता है और थॉरेक्स में बटा होता है और एब्डोमेन में बटा होता है, तीन भागों में बटा है। देखो head plus thorax plus abdomen, तीन भागों में बटा है। हेड में हमारे कितने खंड होते हैं, छह खंड होते हैं। थॉरेक्स में हमारे तीन खंड होते हैं। एब्डोमेन में नौ से लेकर ग्यारह तक खंड हमारे हो सकते हैं, लेकिन टोटल का भी पूछे तो टोटल हमारे कितने, बीस खंड बताओगे तुम हमेशा, ठीक। कहीं भी क्वेश्चन में बीस मार दो फटाक से एकदम सही होगा, ठीक। तो इनका जो खोपड़िया होता है वो छह खंडों में बटा होता है, थॉरेक्स हमारा तीन खंडों में, ठीक, और एब्डोमेन हमारा नौ से ग्यारह। ये आपको जब एक्सटर्नल मार्फोलॉजी पढ़ाएंगे तो सारी चीज़ें रिपीट होंगी, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अभी आप इतना जान लीजिए कि हेड, थॉरेक्स और एब्डोमेन में शरीर बटा होता है, ठीक है, टोटल बीस खंडों में बटा होता है शरीर, ठीक। आगे बात करते हैं, it's possess a pair of compound eyes, एक जोड़ी इनके कंपाउंड आइज पाई जाती है और एंटनी भी एक जोड़ी पाई जाती है। दो जोड़ी इनके पंख पाए जाते हैं, प्रेजेंट इन द एडल्ट, लेकिन सिर्फ कब, एडल्ट स्टेज में। लार्वी के पंख नहीं होते हैं भैया, ठीक, कब पाए जाते हैं, एडल्ट स्टेज में इनके पंख पाए जाते हैं एकदम भैया। चलो आगे बात करते हैं, क्लास हमारा इंसेक्टा। अब भैया आ जाओ क्लास इंसेक्टा, सबसे इंपॉर्टेंट हमारा क्या है, हमको पढ़ना तो क्लास इंसेक्टा ही था, तो क्लास इंसेक्टा को पढ़ने के लिए हम क्या करेंगे, अब भैया इसको फिर डिवाइड करेंगे दो भागों में, दो सब क्लासेस में डिवाइड कर लेंगे क्लास को। कौन कौन सी, एक तो हमारी हो जाएगी एपटेरिगोटा, एक हो जाएगी पटेरिगोटा। अब भैया एपटेरिगोटा का मतलब क्या है, देखो पटेरी का मतलब होता है पंख, ठीक, गोटा मतलब है धारण करने वाला, धारी, और ए मतलब नहीं, तो जिनके पंख ना हो वो ए पटेरीगोटा, और जिनके पंख हो वो क्या, पटेरीगोटा। बात समझ में आई? पटेरी मतलब पंख, गोटा मतलब धारण करने वाला, तो पंख को धारण करने वाला पटेरीगोटा, और ए पटेरीगोटा जिसमें पंख ना पाए जाए। तो भैया ए पटेरीगोटा की अगर बात करें सबसे पहले तो इनमें क्या होता है, विंग्स एब्सेंट होते हैं। इसके अलावा भैया क्या मेटामॉर्फोसिस भी पाई नहीं जाती, एब्सेंट होती है। भैया क्या होता है इसमें, हैविंग फोर ऑर्डर्स, इसमें सिर्फ चार ऑर्डर हैं, चार ऑर्डर इसके तहत आते हैं। देखो क्लास इंसेक्टा में कितने ऑर्डर टोटल आते हैं, ध्यान रखो। ये जो डिवीजन हम पढ़ा रहे हैं आपको, ये किया के साइंटिस्ट ने था, ये एक्चुअली एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था ए डी इम्स। क्या नाम था? A D Eames. A D Eames जो थे, इन्होंने क्लास, जो हमारी क्लास इंसेक्टा है इसको बांटा उनतीस ऑर्डर्स में। कितने? उनतीस, ट्वेंटी नाइन ऑर्डर्स। यही पूछा गया कई बार है कितने ऑर्डर में जो है क्लास इंसेक्टा बटा है, तो उनतीस ऑर्डर में बांटा। इसमें से चार जो ऑर्डर हैं वो किस में आते हैं? ए पटेरीगोटा में आते हैं, जिनके पंख नहीं पाए जाते हैं, ठीक, पंख नहीं पाए जाते हैं, ठीक, जिनमें मेटामॉर्फोसिस नहीं पाई जाती है। चार ऑर्डर इसमें सिर्फ आते हैं। कौन कौन से ऑर्डर हैं भैया, याद रख लो भैया। मचती क्या है हमारे अंदर? तड़प सी मचती है, तड़प सी याद कर लो, तड़प सी मतलब भैया तड़प सी मतलब क्या, टी डी पी सी, तड़प सी याद कर लो। अब तड़प सी याद कर लोगे, टी मतलब क्या, थाइसेन्यूरा, डी मतलब क्या, डीप्लूरा, पी मतलब क्या, प्रोट्यूरा, सी मतलब क्या, कोलेम्बोला। भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप याद कर लीजिए। सबके एग्जाम्पल अभी तक ऐसा हुआ नहीं है कि बीएचयू में किसी का एग्जाम्पल जो है पूछा ना गया हो। बीएचयू में सारे एग्जाम्पल चारों के एग्जाम्पल से पूछे जा चुके हैं जो आपके सामने लिखे हुए हैं। तो आप तड़प सी याद करो चाहे तड़प के याद करो, लेकिन आपको तड़पना पड़ेगा अगर आप याद नहीं करेंगे तो, ठीक। तो भैया याद कर लो सबके सब। थाइसेन्यूरा हमारा क्या होता है, सिल्वर फिश इसका एग्जाम्पल है, बहुत इंपॉर्टेंट है सिल्वर फिश। भैया कई बार तो यही पूछ लेता है कि इनमें से कौन सी फिश नहीं है, तीन फिश के नाम डाल देता है, एक सिल्वर फिश लिख देता है। तो सिल्वर फिश हमारी क्या है भैया, फिश नहीं होती, वो क्या है, इंसेक्ट है। वो भी कैसा इंसेक्ट, एपटेरिगोटा इंसेक्ट है, ठीक। इसके बाद बात करते हैं डीप्लूरा। डीप्लूरा में हमारा था जैप गिट्स, डीजे रमेश से बजाता है, डीजे मतलब डीप्लूरा और जैप गिट्स, डीजे याद रख लो भैया। इसके बाद प्रोट्यूरा में प्रोट्यूरांस, कोलेम्बोला में स्प्रिंग टेल्स, समझे भैया। प्रोट्यूरम प्रोट्यूरांस याद करने में जरूरत नहीं, बस प्रोट्यूरा प्रोट्यूरांस उसी में पाए जाएंगे। कोलेम्बोला में हमारा स्प्रिंग टेल्स पाया जाता है भैया, ठीक। डीप्लूरा में हमारा जैपगिट्स पाया जाता है। चारों आपको याद करना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, चारों के चारों याद कर लो। किससे याद कर लोगे, तड़प सी आपके अंदर जग जाए भैया, तड़प सी जब जग जाए तो जान जाओ भैया इनके पंख नहीं है। जिनके पंख नहीं होते उनको क्या जगती है, तड़प सी जग जाती है। तड़प सी जगती तो क्या होता है, तड़प में भैया थाइसेन्यूरा आ जाता है, डी से डिप्लूरा आ जाता है, और पी से हमारा प्रोट्यूरा, और सी से हमारा कोलेम्बोला आ जाता है। सबके एग्जाम्पल याद करो, थाइसेन्यूरा में सिल्वर फिश आता है, डिप्लूरा में हमारा जैपगिट्स आता है, पी फॉर प्रोट्यूरा हमारा प्रोट्यूरांस, और भैया कोलेम्बोला हमारा क्या होता है, स्प्रिंग टेल्स होता है, ठीक। बहुत आसानी से याद हो जाएगा आपको, बस आपको क्या करना है, रिवीजन मारना है भैया, तीन चार दिन तक रिवीजन मारना पड़ेगा इन चीज़ों का।
अब भैया आपके लिए हम क्या बताएं कि पटेरीगोटा जिनके क्या होगा, पंख पाए जाएंगे। अब भैया जो उसमें नहीं था उसमें होगा पंख पाया जाएगा, मेटामार्फोसिस पाया जाएगा। इसमें भैया कितने ऑर्डर, अब उनतीस टोटल थे तो चार उधर हो गए, इधर बचे कितने, पच्चीस। लेकिन इसको हम भैया फिर नहीं मानेंगे एडीएम्स। एडीएम्स क्या है कि भैया ये तो बनी नहीं रहा, पच्चीस ऑर्डर्स को क्या करें, दो भागों में फिर बांट दिए। एक तो कहे कि एक तो है एक्सोपटेरिगोटा और एक तो है इंडोपटेरिगोटा, ठीक। एक तो है एक्सोपटेरिगोटा, एक है इंडोपटेरिगोटा। तो एक है कि एक्सो वाले जो पटेरिगोटा हैं इनमें तो सोलह ऑर्डर पाए जा रहे हैं, जो इंडो वाले उनमें तो नौ ऑर्डर पाए जा रहे हैं। तो पच्चीस को दो भागों में फिर बांट दिए, कितने कितने में, एक तरफ कर दिए सोलह, एक तरफ कर दिए नौ। अब भैया चार तो पहले थे, सोलह नौ और चार में बांट दिए। चार तो ए पटेरिगोटा के हो गए, पटेरिगोटा में पच्चीस, पच्चीस को बांट दिया सोलह में, सोलह एक्सो वाले और नौ इंडो वाले। इतना समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। तो भैया एक्सोपटेरिगोटा और इंडोपटेरिगोटा दो भागों में बांटा। एक्सोपटेरिगोटा क्या होता है भैया, एक्सो मतलब बाहर निकला है पंख एकदम भैया फैल के एकदम बाहर निकलेगा इससे, ठीक, बीच में इसे कीड़ा होगा, पंख एकदम बाहर ऐसे निकल के आएंगे डिजाइनदार, ठीक। तो भैया जो हमारा पंख होंगे इनमें क्या होगा, मेटामार्फोसिस भैया सिंपल पाई जाएगी, क्या पाई जाएगी, इनकम्प्लीट पाई जाएगी एक्सोपटेरिगोटा में। जिनके एक्सो होता है उनमें क्या होता है, मेटामार्फोसिस इनकम्प्लीट पाई जाती है। इनकम्प्लीट का मतलब क्या है, उसमें भैया चार स्टेजेस पूरी पूरी नहीं होंगी, उनमें क्या होगा, सिर्फ तीन स्टेज होंगी। एक्सो में तीन स्टेज, कौन कौन सी, एग बनेगा, एग के बाद निम्फ बनेगा, निम्फ के बाद बन जाएगा एडल्ट। निम्फ हमारा एडल्ट जो होते हैं एक के जैसे होते हैं, सेम टू सेम शकल एक के जैसी होती है, बस ये भैया क्या होता है साइज वाइज में बढ़ जाते हैं, बाकी सब सेम टू सेम निम्फ जैसा ही एडल्ट का होता है। निम्फ भैया उड़ने में थोड़ा कलाकार नहीं होते, उनके पंख छोटे छोटे होते हैं जरा जरा सा, वही पंख क्या होता है बड़े हो जाते हैं जब एडल्ट होता है तो आसानी से बढ़िया उड़ने लगता है। ऐसे बोलते हैं एक्सोपटेरिगोटा। इसमें भैया सोलह ऑर्डर आते हैं टोटल, ठीक, सोलह ऑर्डर आते हैं जिनमें क्या होता है, अब इनमें क्या है, मेटामॉर्फोसिस इनकम्प्लीट पाई जा रही। आपको पता चल गया किस किस में ऑर्डर में मेटामॉर्फोसिस इनकम्प्लीट पाई जाती है, अभी पता चल जाएगा। एक्सोपटेरिगोटम कितने, सोलह ऑर्डर है, सोलह ऑर्डर में क्या पाई जाती है, मेटामॉर्फोसिस इनकम्प्लीट पाई जा रही है। जैसे देखो अब भैया बात करें भैया ऑर्डर्स की, तो ऑर्डर्स की अगर हम बात करें तो आपको क्या दिख रहा है, ये भैया दिख रहा है ऑर्डर सामने। ऑर्डर में भैया पहला ऑर्डर जो आपको दिख रहा है, इधर ऑर्डर लिख दिए हम लोग, इधर एग्जाम्पल लिख दिए, इधर ऑर्डर इधर एग्जाम्पल, आराम से भैया याद करो। जो डार्क आपको रेड कलर के दिख रहे हैं ना भैया, ये agriculture के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपको याद तो सारे करने हैं। कैसे याद करने हैं, आपके लिए बनाए हम फार्मूला इतना गजब का कि आपको सारे सोलह के सोलह ऑर्डर याद हो जाएंगे। देखो भैया ये रहा आपका सोलह ऑर्डर का फार्मूला। क्या याद करना है आपको, अपनी कॉपी पे तीन चार बार आपको लिखना पड़ेगा। गुड गुड भैया, उसके बाद क्या जेट, जो गुड जेट होता है इज, Made by HPP company. जो एच एच पी पी है भैया, पी दो बार नहीं, एच पी तीन बार है, तो इतना ध्यान रखना है आपको। क्या याद रखना है, good jet is made by HPP company. तो भैया याद रखना है, G double O D good लिख दो, ठीक, जेड ई टी जेट लिख दो, I S is लिख दो, M E D made, M A D E सही अंग्रेजी में लिखने चले जाना, एम ई डी मेड, उसके बाद H P P P company द्वारा बनते हैं भैया अच्छे जेट, ठीक, इतना याद रखना है आपको। अब भैया जी फॉर क्या आपको याद रखना है, ग्राइलोब्लाट, ग्राइलो, देखो ग्राइलोब्लेटॉइड होता है, और ग्राइलोब्लेटॉइड में क्या होता है, ग्राइलोब्लाटा होता है। इसके बाद गायरोब्लेटॉइड के बाद ग्राइलोब्लाटा होता है, ऐसे हमारा होता है ओडोनाटा, ओडोनाटा की जगह क्या होता है, ड्रैगन फ्लाई होता है। आपको क्या याद रखना है भैया, गुड जेट, गुड मतलब क्या, ये आपको चार ऑर्डर हो गए, क्या, ग्राइलोब्लेटॉइड, ओडोनाटा, आर्थोप्टेरा, डेक्टियोप्टेरा। अगर आपको कठिन लग रहा हो क्योंकि भैया आपके पास टाइम कम है, एग्जाम है आपका, इसीलिए हमने क्या किया, इनको रेड कर दिया। जो भैया पांच ऑर्डर आपको दिख रहे हैं उनको आपको याद करना पड़ेगा, ठीक। तो ग्राइलोब्लेटॉइड में ग्राइलोब्लाटा है, ओडोनाटा हमारा क्या है, ड्रैगन फ्लाई है। ये तो भैया हो गए हमारे अनइम्पोर्टेंट, लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट आया हमारा आर्थोपटेरा। आर्थोपटेरा में हमारा क्या होता है भैया, आर्थोपटेरा में हमारा पाया जाता है ग्रास हॉपर। ग्रास हॉपर हमारा क्या होता है भैया, बहुत गजब का कीड़ा होता है जो भैया बहुत नुकसान पहुंचाता है ग्रास हॉपर। इसी में लोकस्ट भी हमारा आ जाएगा, क्या आ जाएगा, लोकस्ट भी आ जाएगा, सचिस्टोसेरिया ग्रेगेरिया। और ग्रास हॉपर क्या होता है, हेरोग्राफस निग्रोरिप्लेटस होता है हमारा, या हेरोग्राफस बैनियन भी होता है, ठीक। तो ये हमारा क्या है, ग्रास हॉपर होता है। लोकस्ट हमारा क्या होता है, साइचिस्टोसेरिया ग्रेगेरिया होता है। भैया लोकस्ट वार्मिंग बहुत आती है, लोकस्ट वोकस्ट भाग आते हैं ना बहुत ज़्यादा, वो हमारे। इसके अलावा डैक्टियोपटेरा हमारा इंपॉर्टेंट है। इसमें भैया हमारे काकरोच आते हैं और मैंटिड आते हैं। मैंटिड हमारा क्या होता है, उसके हाथ ऐसे होते हैं, उसको बोलते हैं प्रेइंग मैंटिड, और इसे हाथ जोड़े रहता है, इसीलिए भैया तपस्या करता रहता है, प्रेइंग मैंटिड होता है। और ऐसे रखता है, जैसे कुछ आता है इसे लपक लेता है और उसी को इंसेक्ट को खा लेता है। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा क्या होता है, प्रीडिएटर होता है भैया, परभक्षी होता है, दूसरे खाता है, दूसरे इंसेक्ट, छोटे इंसेक्ट को पकड़ पकड़ के। तो ये हमारा क्या होता है, मैंटिड होता है। इसके बाद भैया जेट, जेट मतलब क्या, जोरा पटेरा, फेम्यूरो पटेरा और थाइसिनो पटेरा, ठीक। जोरा पटेरा में जोरा पटेरांस आते हैं, फेम्यूरो पटेरा में मेफालाई आती है। इसके अलावा थाइसिनो पटेरा जो हमारा है इसमें क्या आते हैं, थ्रिप्स आते हैं। अब भैया ये इंपॉर्टेंट हमारे लिए, थ्रिप्स हमारा किसमें आते हैं, थाइसिनो पटेरा ऑर्डर में आते हैं। इज मतलब क्या होता है भैया, आइसोपटेरा और सिफनकुलाटा। आइसोपटेरा में हमारा टर्माइट आते हैं, सिफनकुलाटा में हमारा क्या आता है, सकिंग लाइस आते हैं। ये भैया क्या करना, आपको क्या करना है, इनको भैया चिपका देना है अपने दरवाजे, अपने रूम में भैया आराम से चिपका लो। चार बार दिन भर में पढ़ोगे सारे याद हो जाएंगे। हम भैया उनतीस सौ जब याद कर लिए थे तो आपके लिए भी कोई बड़ी बात नहीं है, आप भी याद कर लेंगे आराम से। तो थाइसिनोपटेरा में क्या है, थ्रिप्स आते हैं। आइसोपटेरा में हमारे क्या टर्माइट आते हैं, इंपॉर्टेंट है। सिफनकुलाटा में सकिंग लाइस आते हैं, मेलोफेगा में बर्ड लाइस, एम्बियोपटेरा में एम्बिट्स, डर्मिपटेरा में ईयरविंग्स। इसके बाद हेमीपटेरा में हमारे क्या आते हैं, बग्स और एफिड्स आते हैं, ठीक।
इसके अलावा फैसमिडा में फैसमिड्स आते हैं, सोकोपटेरा में बुकलाइस और लेकोपटेरा में स्टोन फ्लाई हमारी आती है। ठीक है, आपके सामने लिखे हुए हैं, इंपॉर्टेंट वाले आपको जरूर याद करने हैं अभी तो तुरंत एग्जाम से पहले। क्या क्या, आर्थोपटेरा में ग्रास हॉपर, डैक्टियोपटेरा में काकरोच और मेंटिड, थाइसनोपटेरा में थ्रिप्स, आइसोपटेरा में टर्माइट, हेमीपटेरा में बग्स और एफिड्स। क्यों? क्योंकि भैया ये हमारे Agriculture में नुकसान पहुंचाते हैं या फायदा पहुंचाते हैं। जिस, जिस भी आपको इंसेक्ट का नाम पता चलेगा, अगर उनके पीछे कहीं भी बग लगा हो, जैसे आप लोग बहुत सारे बग का नाम जानते होंगे, प्लांट बग, फ्लोर बग, फलाना बग, तो ये जितने के पीछे भी बग लगा हो आप तुरंत फट से जान जाएंगे किसका है, हेमीपटेरा का है। जिनके पीछे भी एफिड लगा हो, ठीक, आप लोग पढ़ते होंगे मस्टर्ड एफिड, ये एफिड वो एफिड, फट से आप जान जाएंगे किसका है, हेमीपटेरा का है। ठीक, टर्माइट आपका किसका है, आइसोपटेरा का है, फटाक से जान जाएंगे। थ्रिप्स जिसके पीछे लगा हो सब तुरंत जाएंगे थाइसोपटेरा का है। ठीक, ग्रास हॉपर हमारा तुरंत जान जाएंगे आप किसका, ओडो आर्थोपटेरा का है, तुरंत जान जाएंगे फटाक से। तो यही आपको जानना जरूरी है। आगे बात करते हैं हमारा क्या बचा, इंडोपटेरिगोटा। इसमें हमारा क्या होगा, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, मतलब भैया एग बनेगा, एग के बाद लार्वी बनेगी, फिर प्यूपा बनेगा, फिर एडल्ट बनेगा। प्यूपा हमारा क्या होती है, एकदम क्विसेंट स्टेज होती है, डेथ स्टेज, कुछ करते नहीं इसमें, क्या रहते हैं, एकदम शांत रहते, कुछ नहीं करते, कुछ भी नहीं करते। तो प्यूपल स्टेज हमारी एकदम साइलेंट स्टेज होती है, कुछ नहीं होता उसमें। ठीक, एग लार्वा और प्यू एडल्ट, इसमें भैया जो सबसे ज़्यादा नुकसान कौन पहुंचाता है, लार्वी पहुंचाते हैं। ठीक, अगर आपको देखो, आपको बताया था ना कि आपको पता चल जाएगा डैमेजिंग स्टेज क्या है, तो जितने भी भैया इसमें आपको दिख रहे हैं, पहले वाले में, पहले वाले में जितने भी आपको दिख रहे हैं, इसमें तीन चीज़ें दिखती हैं। क्या क्या दिखती हैं भैया, एग होता है, एग के बाद निम्फ बनता है, और निम्फ के बाद क्या बनता है, एडल्ट, क्योंकि इसमें क्या है, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है। तो उसमें हमेशा ऐसा होगा कि निम्फ और एडल्ट ये यही जो है दोनों नुकसान पहुंचाते होंगे, अकेला निम्फ नहीं ना अकेला एडल्ट। तो ग्रास हॉपर हो चाहे ये मतलब आर्थोपटेरा, डैक्टियोपटेरा, थाइसिनोपटेरा, आइसोपटेरा, हेमीपटेरा, इनके जितने भी आपको इंसेक्ट देखने को मिलेंगे उसमें कोई भी ऐसा इंसेक्ट नहीं होगा जिसमें निम्फ अकेला नुकसान पहुंचाता हो। सब में क्या होगा, निम्फ प्लस एडल्ट दोनों नुकसान हमेशा पहुंचाते हैं। ठीक, सारे आपको पता चल गया एक बार में। इसके बाद दूसरी बात आप करते हैं, जब यहाँ हम लोग बात कर रहे हैं तो अब इसमें क्या हमारा एग, लार्वा, प्यूपा, एडल्ट सब पाए जा रहे हैं। तो इसमें हमेशा क्या होता है, लार्वी अकेली नुकसान पहुंचाती है, एडल्ट ही नुकसान पहुंचाते हैं, लार्वी अकेली नुकसान पहुंचाती है। लेकिन इसका क्या है, एक है एक्सेप्शन। वो एक्सेप्शन क्या है हमारा, कोलियोपटेरा। जो कोलियोपटेरा हमारे होते हैं वो बहुत कलाकार, सबसे डेंजरस जो हमारे हैं कोलियोपटेरा ही होते हैं। तो कोलियोपटेरा जो हमारा होता है, इसमें जब कोलियोपटेरा वाले इंसेक्ट आएंगे तो उसमें हमारा हमेशा क्या देखने को आपको मिलेगा कि उसमें भैया लार्वी और एडल्ट दोनों नुकसान पहुंचाते हैं। ठीक, इतना आपको ध्यान रखना है बस। सारे आपको पता चल गया भैया डैमेजिंग स्टेज किसी भी इंसेक्ट की, अब आपके सामने डैमेजिंग स्टेज आएगा फट से जान जाएंगे। जैसे देखो इसमें भैया आपको भैया गजब का फार्मूला है तो सारे के सारे आपको याद ही हो जाने हैं, नहीं तो बेकार है फिर हमारे फार्मूला बनाने से, अगर इसमें भी आपको ना याद हो पाए तो। देखो भैया फार्मूला आपको कैसे याद करना है। नैना, भैया जिसका नाम नैना हो गुस्सा ना हो जाए, जिसकी गर्लफ्रेंड का नाम हो नैना वो भी ना गुस्सा हो जाए। आप लोग अपने हिसाब से नैना की जगह नूरा फतेही भी कर सकते हैं, ठीक है, नूरा फतेही कर लो, नूरा से आपको याद हो जाएगा, नूरा से नूरा पटेरा जो है हमारा ये है, तो भैया याद कर लो, नूरा मेरे लिप्स तुम्हें चूम सकते हैं सारा दिन। देखो भैया इतना गजब का फार्मूला आपको बता रहे हैं हम, क्या याद रखना है आपको, नैना मेरे लिप्स तुम्हें चूम सकते हैं सारा दिन, आसानी से याद हो जाएगा। इतने फार्मूले में भैया आपके क्या हो गए, जितने भी हमारे नौ के नौ ऑर्डर थे सारे याद हो गए। कैसे, देखो भैया नैना का एन आप लिए, एन फॉर क्या हो गया, न्यूरोपटेरा हो गया, क्या हो गया, न्यूरोपटेरा। आप नैना ना याद रख के नूरा फतेही याद कर लो, नूरा से आपको नूरा पटेरा या, आसानी से याद हो जाएगा। तो नूरा से हमारा क्या हो गया, नूरा पटेरा हो गया। इसके अलावा भैया मेरे, मेरे मतलब एम, एम मतलब मेको पटेरा, ठीक, मेको पटेरा। अब मेको पटेरा के बाद भैया क्या, लिप्स, लिप्स मतलब क्या, लेपिडो पटेरा, लिप्स से आपको याद हो जाएगा क्या, लेपिडो पटेरा। तुम्हें, तुम्हें मतलब क्या भैया, ट्राइको पटेरा, टी फॉर ट्राइको पटेरा। ट्राइकोप्टेरा के बाद चूम, चूम मतलब सी, चूम मतलब क्या, कोलियोप्टेरा। सकते मतलब यस, यस मतलब क्या, सिफेनोपटेरा। इसके अलावा है, है मतलब हाइमेनोपटेरा। सारा, सारा मतलब क्या हमारा भैया, स्ट्रेप्सीपटेरा। और डी मतलब क्या, मतलब दिन मतलब डिप, डिप्टेरा। तो भैया इससे आपको क्या याद हो जाएगा, आपको बस क्या करना है, आगे वाले अक्षर उनके लिखने हैं, आपको एक लाइन याद रखनी है क्या, नहीं मेरे मतलब नैना मेरे लिप्स तुम्हें चूम सकते हैं सारा दिन। बस इसी फार्मूले को आपको क्या करना है भैया, आपको क्या करना है, बस आप अपनी कॉपी पे लिख लेना है। कॉपी पे लिखने के बाद आपको क्या करना है, इनको ब्रेक डाउन कर देना है। N for Neuroptera, M for Mecoptera, L for Lepidoptera, ठीक, लिप्स तुम्हें, T for Trichoptera, C for Coleoptera, S for Siphunculata, H for Hymenoptera, S for Strepsiptera, D for Diptera. सारे आपको याद हो गए, कितने, नौ के नौ ऑर्डर हो गए याद आपको। ठीक, आगे बात करते हैं कैसे। देखो न्यूरापटेरा में तो आता है लेस विंग्स, मेकोपटेरा में आता है स्कॉर्पियन फ्लाई, जो हमारे हैं इंपॉर्टेंट नहीं, एग्जांपल याद करो चाहे ना याद करो, लेकिन लेपिडोपटेरा के एग्जांपल आपको याद करने क्योंकि बहुत ज़्यादा इंसेक्ट इसके भी लगते हैं। तो इसमें हमारा आता है मॉथ और बटरफ्लाई, समझे। और इसकी जो लार्वी होती है, जैसे इसमें हमको बताए थे आपको क्या क्या होता है, एग, लार्वी और प्यूपी और एडल्ट सब पाए जाते हैं। इसमें चारों स्टेज पाई जाती है, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है, क्योंकि ये क्या है, इंडोपटेरिगोटा वाले हैं। इंडो में कंप्लीट है भैया, इंडो मतलब जो अंदर रहते हैं वो कंप्लीट काम करते हैं, लेकिन जो एक्सो बाहर निकल जाते हैं वो भैया काम आधा छोड़ देते हैं, तो इनकम्प्लीट कर देते हैं। तो भैया लेपिडोपटेरा में हमारा क्या है, जो लार्वी पाई जाती है उस लार्वी को हम क्या कहते हैं, कैटरपिलर कहते हैं। ठीक, टाइप ऑफ लार्वी इसका क्या है, कैटरपिलर है। ठीक, तो आपको किसी भी इंसेक्ट के पीछे आपको मॉथ लिखा दिख जाए, क्या लिखा दिख जाए, मॉथ लिखा दिख जाए, या बटरफ्लाई लिखा दिख जाए, बटरफ्लाई लिखा दिख जाए, या आपको क्या लिखा दिख जाए, कैटरपिलर लिखा दिख जाए, आप फट से क्या समझ जाएंगे कि वो किसका है, लेपिडोपटेरा का इंसेक्ट है। जैसे सिल्क मॉथ पढ़े हैं आप लोग, बटरफ्लाई, अनार बटरफ्लाई ये और बहुत सारी बटरफ्लाई आप लोग पढ़े हैं, सब किस में आती है, लेपिडोपटेरा में आती है। कैटरपिलर, बहुत सारे कैटरपिलर, हैरी कैटरपिलर और ये कैटरपिलर, जितने सारे आप कैटरपिलर पढ़े सब किसके हैं, लेपिडोपटेरा के हैं। इससे आसान तरीका और क्या होगा, इंसेक्ट का आप नाम सुने, उसका ऑर्डर पता लगा लें आप, ठीक, लेपिडोपटेरा भैया होगा। आगे बात करते हैं, इसके बाद ट्राइकियोपटेरा। ट्राइकोपटेरा में क्या होता है, कैडिस फ्लाई, इसको इंपॉर्टेंट है नहीं। आगे बात करते हैं कोलियोपटेरा। कोलियोपटेरा में आपको क्या होता है, जितने भी शब्दों के आगे बीटल, बीटल, विविल और ग्रब, ग्रब इनके लार्वी को कहते हैं, ठीक। तो बीटल, विविल और ग्रब जिनके पीछे लिखा दिख जाए उनमें सब में आपको क्या मारना है, कोलियोपटेरा। कोलियोपटेरा में आपको बताए थे सबसे ज़्यादा हानिकारक, हानि पहुंचाने वाला ये क्या है, ऑर्डर है कोलियोपटेरा। कृषि को सबसे ज़्यादा हानि पहुंचाने वाला ऑर्डर कौन सा है, कोलियोपटेरा है, ठीक। और इसमें एक स्पेशलिटी ये भी होती है कि इसकी लार्वी और एडल्ट दोनों नुकसान पहुंचाते हैं, बाकी सब में सिर्फ लार्वी नुकसान पहुंचाती है, इनमें सिर्फ लार्वी, इनमें सिर्फ लार्वी, इनमें सिर्फ लार्वी। लेकिन भैया कोलियोपटेरा की क्या लार्वी और एडल्ट दोनों नुकसान पहुंचाते हैं इस क्रॉप को। फिर हमारा सिफेनोपटेरा में फ्लाइज आती हैं, और भैया हाइमेनोपटेरा हमारा फिर इंपॉर्टेंट हो गया, जिसमें हमारी हनी भी आती है, जो हमारे क्या करती है, परागण में बहुत ज़्यादा योगदान करती है, ठीक, हमको शहद भी देती है, हनी भी देती है। तो हाइमेनोपटेरा में हमारा क्या है, हनी भी आती है, जो हमारा क्या है, बेनिफिशियल इंसेक्ट में हमारे जो है ज़्यादातर क्या है, हाइमेनोपटेरा वाले हैं। वास्प भी इसमें आती है, नहीं जिसको हम बर्र कहते हैं, पीले रंग की होती है, देखे होंगे आप लोग। स्टेप्सीपटेरा स्टाइलॉप्स इसमें आता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद डिप्टेरा हमारा, जिसमें हमारी हाउस फ्लाई आती है, और हाउस हाउस फ्लाई को जो हमारा होता है क्या, लार्वी, उसको हम कहते हैं क्या, मैगट, ठीक। जिनके पीछे कहीं मैगट लिखा दिख जाए वो हमारा किसका होगा, डिप्टेरा का होगा। जिनके पीछे हाउस फ्लाई लिखा दिख जाए, हमारा फ्लाई लिखा दिख जाए वो हमारा किसका होगा, डिप्टेरा का होगा। कुछ फ्लाइज को छोड़ के जितने के पीछे फ्लाई लिखी होती है सब डिप्टेरा के होते हैं। और हनी भी हमारी जितनी भी हनी भी वास्प है सब किसके, हाइमेनोपटेरा। जिनके पीछे बीटल, विविल और ग्रब लिखा दिख जाए सब फट दे मार देना कोलियोपटेरा। जिनके पीछे मॉथ, बटरफ्लाई और कैटरपिलर लिखा दिख जाए फट से मार देना लेपिडोपटेरा, ठीक। और कोलियोपटेरा जिसमें ग्रब लिखा दिख जाए या बीटल लिखा दिख जाए या विविल लिखा दिख जाए उसमें जान जाना कि भैया इसका क्या है, लार्वी और एडल्ट दोनों नुकसानदायक है। बाकी सब में इसमें जान जाना किस क्या, इसमें इसमें उसमें सब लार्वी नुकसानदायक है, ठीक। उसमें हमारा जो इनकम्प्लीट वाले हैं उसमें सब में निम्फ और एडल्ट दोनों ही नुकसानदायक होते हैं हमेशा, ठीक। इतना आपको भैया ध्यान रखना है। समझ में आ गई बात? आज के लिए बस इतना ही। आज का टॉपिक बड़ा मज़ेदार था, हमको भी पढ़ाने में बड़ा मज़ा आया। आप लोग क्या करना है, आपको भैया रिवीजन करना है, क्लास को शेयर करना है, ठीक है। पूरा नोट्स अब आज हमको जो है आपके लिए तैयार करना पड़ा है। गजब का नोट्स आप पढ़ेंगे, आपको रिवाइज करेंगे ना दोबारा, सारा क्लासिफिकेशन आपको रट जाएगा, ठीक है। सारे फार्मूले आपको क्या करने हैं, याद कर लेने हैं, कॉपी पे नोट करने हैं दो चार बार, जिससे आपको सारा याद हो जाए। चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।